मुझे भी तुम सबके साथ ये खेल खेलना है। क्या मैं भी तुम्हारे साथ खेल सकती हूँ? नहीं, तुम हमारे साथ नहीं खेल सकती। हमें परेशान मत करो और जाओ यहाँ से। लेकिन मैं तुम्हारे साथ क्यों नहीं खेल सकती? क्योंकि तुम हमारी दोस्त नहीं हो और हम सब तुम जैसे गरीब लोगों के साथ नहीं खेलते। जरा अपनी स्कूल यूनिफॉर्म को तो देखो, कितनी पुरानी हो गई है। जब भी तुम्हारी यूनिफॉर्म फट जाती है तो तुम्हारी माँ उसी को सील देती है। हमें देखो, हम तो हर साल नई यूनिफॉर्म खरीदते हैं। अगर हम तुम्हारे साथ खेलेंगे तो पूरे स्कूल में हमारा नाम खराब हो जाएगा। रिंकी एक गरीब किसान की बेटी थी। उसके पिता का हाथ बांटने के लिए उसकी माँ लोगों के कपड़े सिला करती थी। इसीलिए वो हर छोटे से छोटे खर्चे को भी बहुत सोच समझकर किया करती थी। माँ, मैंने तुमसे कहा था ना कि मुझे नई स्कूल यूनिफॉर्म दिला दो। आज फिर से स्कूल में सभी बच्चों ने मेरा मजाक उड़ाया। बेटा, तू जानती तो है हमारे घर के हालत कैसे है, लेकिन तू चिंता मत कर, मैं अगले साल तेरे लिए पक्की नई यूनिफॉर्म खरीद दूंगी, फिर कोई तुझे कुछ नहीं कहेगा। तुम हर साल मुझसे यही कहती हो और मेरी पुरानी ड्रेस को सील कर ही मुझे भेज देती हो। अगर अगले साल तुमने मेरे लिए नई यूनिफॉर्म नहीं खरीदी तो मैं स्कूल नहीं जाऊंगी। हाँ मेरी बच्ची, अगले साल पक्का दिला दूंगी। अब मुंह मत फुला और खाना खा ले। आज मैंने तेरे लिए दाल के पराठे बनाए हैं, तुझे बहुत पसंद है ना?
क्या बात है, आज खाने में दाल के पराठे बने हैं, तब तो आज खाना खाने का मजा ही आ जाएगा।
अरे आ गए आप, मैं बस आप ही का इंतजार कर रही थी। आइए आप भी खाना खाने बैठ जाइए। खाना खाकर रिंकी का मूड थोड़ा ठीक होता है और वो यूनिफॉर्म वाली बात को भूल जाती है। लेकिन अगले दिन वो जैसे ही स्कूल में जाती है वैसे ही स्कूल में एक अनाउंसमेंट होती है। बच्चों, अगले हफ्ते चिल्ड्रंस डे है और इस बार चिल्ड्रंस डे पर स्कूल में फैंसी ड्रेस कंपटीशन रखा गया है। सभी बच्चों को अच्छी तरह तैयार होकर आना है। जो भी बच्चा सबसे अच्छी ड्रेस पहनकर स्कूल आएगा उसे फर्स्ट प्राइज दिया जाएगा। टीचर की बात सुनकर सभी बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं, लेकिन नई ड्रेस का नाम सुनते ही रिंकी बहुत परेशान हो जाती है। क्या हुआ रिंकी, टीचर की बात सुनकर तुम इतनी परेशान क्यों हो गई? अरे चिंकी, ये भी कोई पूछने वाली बात है क्या? बेचारी सोच रही होगी कि मेरे मम्मी पापा ने इतने सालों से मुझे एक नई स्कूल यूनिफॉर्म तो दिलाई ही नहीं, तो फैंसी ड्रेस कंपटीशन के लिए नई ड्रेस कहाँ से दिलवाएंगे?
अरे हाँ, मैं तो भूल ही गई थी कि इस गरीब के पास तो फैंसी ड्रेस कंपटीशन के लिए कोई ड्रेस हो ही नहीं सकती। मैं तो आज ही अपनी मम्मी से कहकर अपने लिए सुंदर सा गाउन लेकर आऊंगी, वो भी पिंक कलर का। मुझे पिंक कलर बहुत ही ज्यादा पसंद है। हाँ, और मैं भी रेड कलर का बहुत ही सुंदर गाउन लेकर आऊंगी। देखना, जब मैं वो गाउन पहनूंगी तो फर्स्ट प्राइज मुझे ही मिलेगा। फर्स्ट प्राइज का तो पता नहीं कि किसे मिलेगा, लेकिन इतना जरूर पता है कि लास्ट प्राइज इस गरीब को ही मिलेगा, सबसे गंदे कपड़े पहनने के लिए। बस करो तुम सब, बहुत मजाक उड़ा लिया तुम सबने मेरा। तुम देखना, इस बार मेरी माँ मेरे लिए बहुत ही सुंदर गाउन बनाएगी और तुम सब देखती रह जाओगी। इतना कहकर रिंकी रोते हुए क्लास से बाहर चली जाती है और घर आकर अपने माँ के सामने रोने लगती है। क्या हुआ मेरी बच्ची, आज फिर से उन सभी ने तुझसे कुछ कहा क्या? माँ, वे सभी लोग बहुत बुरे हैं। आज टीचर ने बताया कि अगले हफ्ते हमारे स्कूल में फैंसी ड्रेस कंपटीशन है, जिसमें हमें सुंदर सुंदर ड्रेस पहनकर जानी है। इसलिए उन्होंने मेरा बहुत मजाक उड़ाया कि मैं फिर से कंपटीशन में फटे पुराने कपड़े पहनकर आ जाऊंगी और सबसे गंदे कपड़े पहनने का प्राइज मुझे ही मिलेगा। माँ, अगर इस बार तुमने मुझे नया गाउन नहीं दिलाया तो मैं फिर कभी स्कूल नहीं जाऊंगी। रिंकी को इस तरह रोते हुए देखकर कविता को बहुत बुरा लगता है। वो मन ही मन रिंकी के लिए नया गाउन बनाने के लिए परेशान होने लगती है। बेटा, तू चिंता मत कर, मैं खुद तेरे लिए एक नया गाउन बनाऊंगी और जब तू उस गाउन को पहनकर स्कूल में जाएगी तो तेरी स्कूल की सभी लड़कियां तुझे देखते ही रह जाएगी। क्या सच में माँ, तुम सच में मेरे लिए नया गाउन बनाओगी? हाँ मेरी बच्ची, मैं तेरे लिए बहुत सुंदर गाउन बनाऊंगी। अब तू जाकर पढ़ाई कर ले। हे भगवान, मेरी मदद करो। मैंने रिंकी को कह तो दिया कि मैं उसके लिए नया गाउन बना दूंगी, लेकिन मेरे पास तो गाउन बनाने के लिए सुंदर सा कोई कपड़ा भी नहीं है। उसके स्कूल की सभी लड़कियां महंगे महंगे गाउन पहनकर आएंगी और अगर इस बार उन्होंने मेरी बच्ची को कुछ भी कहा तो मेरी बच्ची का हौसला टूट जाएगा। मैं कैसे मेरे बच्चे के लिए ऐसा गाउन बनाऊं जिसे देखकर सब उसे देखते ही रह जाए और उसे ही फैंसी ड्रेस कंपटीशन में फर्स्ट प्राइज मिले। खुद से बातें करते करते कब कविता की आंख लग जाती है उसे पता ही नहीं चलता। तभी उसे हल्के से एक बड़ी ही प्यारी सी लड़की की आवाज सुनाई देती है और उस आवाज से कविता की नींद टूट जाती है। कौन है? कौन आया है मेरे घर में?
आंटी आंटी, मेरे मम्मी पास वाले खेत में ही मजदूरी कर रही है। आज मेरी माँ जो खाना लाई थी वो खराब हो गया। मुझे बहुत भूख लगी है। क्या आप मुझे खाने को दो रोटी दे सकती हो? क्यों नहीं बेटा, ये लो, मैंने दिन में ये रोटियां बनाई थी। तुम ये सारी रोटियां ले जाओ और ये अचार भी ले जाओ। खेत में जाकर अपनी माँ के साथ आराम से खा लेना। कविता जैसे ही उस बच्ची को रोटियां देती है, वैसे ही वो बच्ची एक बहुत ही सुंदर परी में बदल जाती है। घबराओ मत कविता, मैं एक परी हूँ। तुम थोड़ी देर पहले भगवान को याद कर रही थी ना कि कैसे बेटी के लिए सुंदर सा गाउन बनाओगी, इसलिए मैं तुम्हारी मदद करने के लिए यहाँ आई हूँ। अच्छा, तो क्या आप मेरी बेटी के लिए मुझे गाउन दोगी? नहीं, मैं तुम्हें कोई गाउन नहीं दूंगी, बल्कि तुम खुद अपनी बेटी के लिए गाउन बनाओगी। लेकिन वो गाउन आम कपड़े से नहीं, बल्कि सबसे सुंदर फूलों से बना होगा। लेकिन वो कैसे भला, फूलों से एक गाउन कैसे बन सकता है? अगर मैं फूलों का गाउन बना भी दूंगी तो थोड़ी देर बाद वो फूल मुरझा जाएंगे। नहीं, मैं तुम्हारे आंगन में परी लोक के खास फूल उगाऊंगी। तुम उन फूलों से ही अपनी बेटी के लिए एक सुंदर सा गाउन बनाना। वो गाउन कभी भी खराब नहीं होगा और तुम्हारी इच्छा के अनुसार अपना रंग भी बदल लेगा। तुम मेरे साथ अपने आंगन में चलो। परी अब कविता को आंगन में लेकर जाती है और अपनी जादुई छड़ी घुमाती है, जिससे पूरे आंगन में लाल रंग के बहुत ही सुंदर फूल खिल जाते हैं। अरे वाह, ये फूल तो बहुत ही सुंदर है। मैंने आज तक इतने सुंदर फूल पहले कभी नहीं देखे। अब तुम इन फूलों के साथ अपनी बेटी के लिए गाउन बनाओ, मैं चलती हूँ। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, तुमने तो मेरी सारे परेशानी को ही हल कर दिया। परी के वहां से जाने के बाद कविता आंगन से फूलों को तोड़कर ले आती है और एक कपड़े से एक गाउन का डिजाइन बनाकर तैयार करती है और उस पर उन फूलों को सजाकर अच्छी तरह से सील देती है, जिससे एक बहुत ही सुंदर फूलों का गाउन बनकर तैयार हो जाता है। रिंकी बेटा, जल्दी से यहाँ पर आओ, देखो मैंने तुम्हारे लिए कितना सुंदर गाउन बनाकर तैयार किया है। कविता की आवाज सुनकर रिंकी दौड़ती हुई वहां पर आती है और फूलों से बने उस गाउन को देखकर बहुत ही खुश होती है। वाह माँ, ये गाउन तो बहुत ही सुंदर है। मैंने अपनी जिंदगी में कभी भी इतना सुंदर गाउन नहीं देखा। क्या तुमने इस गाउन को असली फूलों से बनाया है?
हाँ बेटा, इस गाउन को मैंने असली फूलों से बनाया है और तुम्हें पता है, अगर तुम चाहो तो अपनी मन मर्जी के मुताबिक इस गाउन के रंग को बदल भी सकती हो। उसके लिए तुम्हें बस अपनी आंखें बंद करके उस कलर का नाम बोलना होगा और तुम्हारा ये गाउन उसी रंग का हो जाएगा। क्या सच में माँ, अगर मैं आंखें बंद करके पिंक कलर बोलूंगी तो क्या मेरा गाउन पिंक कलर का हो जाएगा? हाँ मेरी बच्ची। ये जानने के बाद रिंकी अपने आंखों को बंद करके पिंक कलर बोलती है और उसका गाउन लाल रंग से गुलाबी रंग में बदल जाता है, जिसे देखकर रिंकी बहुत खुश होती है। वाह माँ, ये गाउन तो बहुत ही अच्छा है। सच में ऐसा गाउन तो मेरे स्कूल की किसी भी लड़की के पास नहीं होगा। अब जब मैं इस गाउन को पहनकर स्कूल में जाऊंगी तो सब लड़कियां मुझे देखते ही रह जाएगी। एक हफ्ते बाद स्कूल में फैंसी ड्रेस कंपटीशन का दिन आता है। रिंकी फैंसी ड्रेस कंपटीशन में अपना फूलों का सुंदर सा गाउन पहनकर जाती है तो स्कूल के सभी बच्चे और सभी टीचर्स उसके गाउन को देखते ही रह जाते हैं। वाह रिंकी बेटा, तुम्हारा ये फूलों का गाउन तो बहुत ही सुंदर है। मैंने तो आज तक बाजार में ऐसा गाउन नहीं देखा, तो तुमने ये गाउन कहाँ से खरीदा? नहीं टीचर, मैंने ये गाउन कहीं से खरीदा नहीं है। इस गाउन को तो मेरी माँ ने सिला है। अच्छा, तुम्हारी माँ तो बहुत ही प्रतिभाशाली है, बहुत ही सुंदर गाउन बनाया है तुम्हारी माँ ने तुम्हारे लिए। जो लड़कियां क्लास में रिंकी का मजाक उड़ाया करती थी, जब वो रिंकी के गाउन को देखती है तो दौड़ती हुई उसके पास चली आती है। रिंकी, रिंकी, तेरा गाउन तो बहुत ही सुंदर है, तूने ये गाउन कहाँ से लिया? तुमने कहा था ना कि मेरी माँ मेरे लिए गाउन नहीं बना सकती। देखो, इस गाउन को मेरी माँ ने ही मेरे लिए बनाया है और मेरा गाउन तुम सबके गाउन से ज्यादा सुंदर है। मुझे माफ कर दो रिंकी, मुझे तुम्हारा मजाक नहीं उड़ाना चाहिए था। आज से मैं कभी तुम्हारा मजाक नहीं उड़ाऊंगी। लेकिन क्या तुम अपनी माँ से कहकर मेरे लिए भी एक ऐसा ही गाउन बनवा दोगी? हाँ, और मेरे लिए भी। ठीक है, बनवा दूंगी, लेकिन उसके बाद तुम दोनों फिर कभी मेरा मजाक नहीं उड़ाओगे, वादा करो। हाँ, हम दोनों वादा करते हैं कि हम फिर कभी तुम्हारा मजाक नहीं उड़ाएंगे। अब चिंकी और रिया रिंकी से अपने गलत बर्ताव के लिए माफी मांगती है। रिंकी भी सब कुछ भूलकर उन दोनों को माफ कर देती है। अब वो दोनों ही रिंकी की अच्छी दोस्त बन जाती है। रिंकी को उसके इतने सुंदर गाउन की वजह से फैंसी ड्रेस कंपटीशन में फर्स्ट प्राइज भी मिलता है। वो चिंकी और रिया के लिए भी अपनी माँ से कहकर अपने जैसा ही गाउन बनवा देती है और फर्स्ट प्राइज का इनाम जीतकर बहुत ही खुश होती है।
सुरेश अभी अभी घर पहुंचा था। उसकी माँ उर्मिला हॉस्पिटल में एडमिट थी। कल रात अचानक ही उर्मिला के सीने में बहुत तेज दर्द उठा। सुरेश अपनी माँ को हॉस्पिटल लेकर गया और डॉक्टर ने कहा कि इनको हार्ट अटैक आया है। कई दिनों तक इन्हें हॉस्पिटल में रहना होगा। सुरेश के साथ उसकी पड़ोसन, जो कि उर्मिला की अच्छी दोस्त भी थी, शांति भी आई हुई थी। घबरा मत सुरेश, तेरी माँ को कुछ नहीं होगा बेटा।
देखो ना मौसी, माँ के साथ क्या हो गया। सारी ज़िंदगी इतने दुख और गरीबी में निकाला है। अभी तो मैंने इनको कोई सुख भी नहीं दिया।
कैसी बातें कर रहे हो बेटा, अभी तो पूरी उम्र पड़ी है। अब देखना, उर्मिला के सुख के दिन शुरू हो जाएंगे। अब तो तू कमाने लगा है। तभी वहां पर नर्स आती है और आप मरीज के साथ हो, एक काम करो, मरीज ने जो कड़ा पहना हुआ है उसे उतार लो, हमें इंजेक्शन लगाने हैं। ठीक है ठीक है, मैं अभी उतार लेती हूँ। उर्मिला के हाथ का वो कंगन शांति को बेहद पसंद था, पर आज उसे मौका मिल गया कि वो उस कंगन को अपने पास रख ले। <laughs> उर्मिला का ये कंगन मुझे बहुत पसंद है। आज आखिर ये कंगन मुझे मिल ही गया। जब उर्मिला ठीक होकर घर जाएगी और अपने कंगन के बारे में पूछेगी तो कह दूंगी कि हॉस्पिटल में गुम हो गया। हम्म। फिर वो भी सुरेश के साथ घर आ जाती है। सुरेश अभी बैठा हुआ सोच ही रहा था कि वो कैसे इतने दिन तक घर और हॉस्पिटल में माँ को संभालेगा। तभी शांति भागे भागे आती है।
अरे मौसी, क्या हुआ? कुछ हुआ है क्या? तुम इस तरह भागकर क्यों आई हो?
ये कंगन ले बेटा, उर्मिला का कंगन है। मुझे नहीं पता था कि ये कंगन इतना कुछ कर सकता है। मैं तो बाल बाल बची हूँ मरने से।
मौसी, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? भला इस कंगन से तुम कैसे मर सकती थी?
बस बस, इतना अनजान बनने की जरूरत नहीं है। तुझे और तेरी माँ को पता था कि ये कंगन जादुई है। मैंने तो ऐसे ही नर्स के कहने पर ये कंगन उर्मिला के हाथ से उतार लिया था और जैसे ही मैंने इसे पहनने की कोशिश की, देखो इसने मेरे हाथ का क्या हाल किया है, सारा हाथ मोड़कर लाल कर दिया। <laughs> ऐसा कहकर शांति वहां से चली जाती है। सुरेश उस कंगन को ध्यान से देखता है।
वो कंगन सुरेश ही अपनी माँ के लिए लेकर आया था। उसे याद आता है कि गांव में मेला लगा था और माँ ने उसे बीस रुपए दिए थे। दस का ये कंगन वो माँ के लिए लेकर आया था क्योंकि माँ के हाथ खाली थे। तब माँ ने उसे कहा था, अरे बेटा, दुकान वाले ने तुझे ठग लिया है। ये लाख का कंगन दस रुपए का कहाँ से आने लगा? दो का कंगन तुझे दस में दे दिया और मैंने तो तुझे पैसे खाने पीने के लिए दिए थे और तूने ये कंगन खरीद लिया।
छोड़ो ना माँ, मैं कितने प्यार से लेकर आया हूँ। तुम ये कंगन पहन लो, तुम्हारे खाली हाथ मुझे अच्छे नहीं लगते।
उर्मिला खुशी खुशी वो कंगन पहन लेती है और वो दिन और आज का दिन उर्मिला ने वो कंगन कभी नहीं उतारा। और अभी शांति उसके हाथ में ये कंगन ये कहकर दे गई कि ये तो जादुई है। वो कंगन में लगे हुए नगों को रगड़ने लगा कि तभी कंगन में से आवाज आई।
वो औरत झूठ बोल रही थी। उसने, तुम्हें पता है, मुझे चोरी कर लिया था।
कंगन को यूं अचानक से बोलता हुआ देख सुरेश घबरा जाता है।
तुम जादुई कंगन हो, पर तुम तो इतने सालों से माँ के हाथ में थे। हमें तो पता ही नहीं चला कि तुम एक जादुई कंगन हो। हाँ, तुम ये कह सकते हो, क्योंकि तुम लोगों ने कभी मेरा इस्तेमाल करना ही नहीं चाहा। पर हम तुम्हारा इस्तेमाल कैसे करते? हमें तो पता ही नहीं था कि तुम एक जादुई कंगन हो। तुम्हें नहीं पता, लेकिन उर्मिला को तो मैंने कितनी बार आभास कराया कि मैं जादुई कंगन हूं, लेकिन वो कभी समझ ही नहीं पाई। मैं तभी लोगों की मदद करता हूं जब कोई मेरे से अपनी बात कहता है या मुझसे मदद मांगता है। अगर ऐसा है तो तुमने शांति मौसी की बात क्यों नहीं सुनी? अरे बाप रे बाप, तुम कितने सवाल करते हो। तुम्हें बताया तो वो मुझे चोरी करके लाई थी। मैं ऐसे इंसान के पास तो कभी नहीं रहता। तुम बताओ, तुम्हें क्या चाहिए? तुम तो हर समय माँ के हाथों में रहते थे। क्या तुम्हें नहीं पता कि मेरी माँ कितनी बीमार है और मुझे कितनी चिंता है कि मैं हॉस्पिटल के इतने सारे खर्चे कैसे उठाऊंगा? माँ अगर ठीक नहीं हुई ना तो मेरा क्या होगा? मैं उनके बिना नहीं रह सकता। तो सोच क्या रहे हो? ये लो पैसे पकड़ो और चलो हॉस्पिटल। तुम्हारी माँ बिल्कुल ठीक है। देख लेना, डॉक्टर कहेंगे इन्हें घर ले जाओ।
क्या तुम सच कह रहे हो? हाँ हाँ, बिल्कुल सच, क्योंकि मेरे पास झूठ बोलने की कोई वजह नहीं है।
सुरेश कंगन को हाथ में पकड़े पकड़े हॉस्पिटल जाता है। वहां जाकर देखता है उसकी माँ बिल्कुल ठीक ठाक हॉस्पिटल के बेड पर बैठी हुई है। अरे बेटा, मामूली से दर्द में तू मुझे हॉस्पिटल में एडमिट कर गया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। घर चल, चलना। ये हॉस्पिटल वाले तो अच्छा खासा बिल बैठा देंगे।
अरे हाँ माँ, तुम तो बिल्कुल ठीक हो। रुको, मैं भी डॉक्टर से बात कर कर आता हूँ, फिर हम घर चलते हैं। बड़ी हैरानी की बात है, सुबह तक तुम्हारी माँ की तबीयत बेहद खराब थी, लेकिन अब अचानक से वो बिल्कुल ठीक है। तुम अब उन्हें घर लेकर जा सकते हो।
सुरेश अपनी माँ को घर ले आता है।
ये लो माँ, तुम्हारा कंगन।
अरे ये कंगन, तुझे पता है कभी कभी मुझे लगता है जैसे कि ये कंगन कुछ बोल रहा है, पर फिर मैं ये सोचती हूँ कि ऐसा भला कैसे हो सकता है।
हाँ माँ, हो सकता है। तुम्हें कभी पता ही नहीं चला। तुम्हें पता है ये एक जादुई कंगन है।
लगता है बीमार मैं हुई हूँ और दिमाग तेरा खराब हो गया है। भला कंगन भी कभी जादुई होते हैं?
होते हैं भाई, होते हैं, और मैं एक जादुई कंगन ही हूँ। मैंने तुम्हें कितनी बार इशारा किया कि तुम मुझसे बात करो, लेकिन तुम्हें लगता था कि तुम ऐसे ही आवाजें सुन रही हो, और जब तक कोई मुझसे मदद नहीं मांगता मैं मदद नहीं करता।
हे भगवान, सचमुच में ये तो जादुई कंगन है। आ, सुनो कंगन, अगर तुम चाहते हो कि मैं तुमसे मांगूं तो अभी तुम मेरे बेटे के लिए बढ़िया खाना ले आओ, क्योंकि वो कल से भूखा है।
तुम भी ना माँ, हमेशा मेरे बारे में ही सोचती रहती हो। तुम भी तो कल से कितनी बीमार थी। तुम्हें पता है, मैंने जादुई कंगन से कहा कि तुम्हें ठीक कर दे, और देखो तुम ठीक हो गई।
तभी जादुई कंगन वहां पर बढ़िया खाना ले आता है। सुरेश और उर्मिला साथ बैठकर खाना खाने लगते हैं। सुरेश, एक बात तो बता, तुझे कैसे पता चला कि ये कंगन जादुई है?
हॉस्पिटल में नर्स ने ये कंगन मौसी को दिया और मौसी ने ये कंगन छुपा लिया। बस मौसी घबरा कर ये कंगन मुझे देने के लिए आ गई, क्योंकि उनके हाथ पर काफी चोटें आ गई थीं। पता है माँ, वो तो बुरी तरह घबराई हुई थी।
हे भगवान, शांति ऐसा कर सकती है, मैं तो सोच भी नहीं सकती। मैं तो उसे अपनी बहन समझती थी और उस पर आंख बंद करके भरोसा करती थी। जादुई कंगन उबासी ले रहा था। वो दोनों माँ बेटे की बात सुनते सुनते पूरी तरह बोर हो चुका था।
अरे तुम्हें क्या हुआ? तुम क्यों इस तरह मुंह खोल खोल कर उबासी ले रहे हो?
मैं सोच रहा हूँ कि तुम लोग कैसे लोग हो, आपस में बात किए जा रहे हो। अरे तुम्हारे सामने एक जादुई कंगन है, हैं? तुम मुझसे कुछ भी मांग सकते हो, जो चाहे मांग सकते हो, पर तुम लोगों की तो बातें ही खत्म नहीं हो रही। अच्छा, तुम क्या क्या कर सकते हो बताओ जरा। मैं तो कुछ भी कर सकता हूँ, इस घर को बदल सकता हूँ, तुम्हें अमीर बना सकता हूँ, सुंदर कपड़े ला सकता हूँ, बढ़िया खाना ला सकता हूँ, और तो और इस घर को राजमहल बना सकता हूँ। अब तुम बताओ जल्दी से कि तुम्हें क्या चाहिए। मुझे तो बड़ी थकावट हो रही है, अब भाई मैं थोड़ी देर सोना चाहता हूँ। सब कुछ कितना अजीब है। मेरे पास एक जादुई कंगन है, वो भी माँ के हाथों में पड़ा हुआ था और मुझे कभी पता ही नहीं चला, और वो अब मेरे लिए सब कुछ कर सकता है। और सबसे बड़ी हैरानी की बात है कि यह कंगन सोना भी जानता है। तो एक काम करो, तुम जल्दी से इस घर को सुंदर बना दो और मुझे कोई ऐसा काम दो जो मेरे लिए बड़ा फायदेमंद हो और मैं अपनी माँ को दुनिया की सारी खुशियां दे सकूं। बस इतनी सी बात, अभी लो।
देखते ही देखते उर्मिला का घर एक सुंदर घर में बदल जाता है। उर्मिला और सुरेश के सुंदर कपड़े आ जाते हैं। घर में तरह-तरह की चीजें थी कि तभी उर्मिला बोलती है, तुम सुरेश के लिए गहनों की दुकान खोल दो और इसे इतना ज्ञान दो कि वो असली नकली की पहचान कर सके। इसके काम में दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की दो और तो और मेरे लिए एक सुंदर सी बहू दिला दो जो आकर अपने इस घर को संभाल ले।
बाकी के सब काम तो मैं फटाफट कर दूंगा, लेकिन तुम्हारे लिए बहू तो तुम्हें खुद ही ढूंढनी पड़ेगी। बस मैं तो तुम्हें उस घर का पता बता सकता हूँ कि सुरेश के लिए कौन सी लड़की अच्छी रहेगी। भाई बाकी सब तुम जानो।
फिर जादुई कंगन उर्मिला को बताता है कि पास के ही गांव में रचना नाम की एक लड़की रहती है। वो बहुत ही गुणी और सुंदर है। अगले ही दिन सुरेश और उसकी माँ एक बड़ी सी गाड़ी में रचना के घर जाते हैं और वहां जाकर वो उसके माता-पिता से उसका हाथ मांगते हैं।
हमें भी आपका बेटा बहुत अच्छा लगा। अब शुभ काम में देरी क्या, अगले महीने ही दोनों की शादी कर देते हैं।
तभी सुरेश की माँ अपनी बहू को जड़ाऊ कंगन उपहार में देती है और अगले महीने ही सुरेश और रचना की शादी धूमधाम से हो जाती है। सुरेश अपनी माँ के जादुई कंगन की सहायता से बहुत जल्दी अमीर हो जाता है, लेकिन वो गरीबों के लिए भी बहुत से काम करता है। यहाँ तक कि वो एक बड़ा अनाथ आश्रम भी खोल लेता है जिसमें वो बच्चों को हर तरह की सुख सुविधाएं देता है और उसका सारा काम रचना संभालती है और उसके बाद वो लोग सब खुशी-खुशी रहते हैं।